दोस्तों, स्वागत है आपका आज की हमारी इस वीडियो में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम भारत द्वारा बनाए गए इंडिजिनस हाई बैंड जैमर के बारे में जानेंगे। ये जैमर हमारे Sukhoi 30 MK aircraft के लिए बनाया गया है। इसे डीआरडीओ की एक लैब DARE ने डेवलप किया है। DARE DRDO की एक ऐसी लैब है जिसके बारे में बहुत कम लोग जानते हैं, क्योंकि ये ज़्यादा खबरों में नहीं रहती है। ये हमारे फाइटर एयरक्राफ्ट के लिए इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर सिस्टम डेवलप करती है और उसके साथ ही ये हमारे फाइटर जेट्स के लिए और हेलीकॉप्टर्स के लिए एवियोनिक्स के डेवलपमेंट में भी शामिल है। दोस्तों, डीआरडीओ द्वारा बनाए गए इस हाई बैंड जैमर की डेवलपमेंट की शुरुआत तब हुई जब 2015 में हमारी एयरफोर्स को ये पता चला था कि Russian S A P five hundred eighteen jammer pod Sukhoi thirty M K aircraft के साथ अच्छी तरह काम नहीं कर पा रहे हैं। इंडियन एयरफोर्स को ऐसा पता चला था कि ये जैमर पॉड्स बहुत ज़्यादा हैवी हैं और जब इन्हें सुखोई 30 एम के एयरक्राफ्ट के हार्ड पॉइंट्स के साथ लगाया जाता है तो वो इस एयरक्राफ्ट के फ्लाइंग एनवलप को काफ़ी रिस्ट्रिक्ट कर देते हैं, यानी कि कम कर देते हैं। हमारे कोई साइंटिस्ट का कहना था कि ये रशियन पॉड्स इतने ज़्यादा हैवी हैं कि इनके साथ सुखोई 30 एम के एयरक्राफ्ट बेसिकली एक ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट ही बन जाता है। ये इन पॉड्स के काफ़ी हैवी होने की तरफ एक डायरेक्ट इशारा था कि इन पॉड्स के साथ हमारे एयरक्राफ्ट की एबिलिटी काफ़ी कम हो जाती है। इसके साथ ही इन पॉड्स के साथ दूसरा बड़ा इशू ये था कि ये जैमिंग पॉड्स हमारे indigenous on board radar warning receiver के साथ अच्छी तरह इंटरफेस नहीं कर पा रहे थे। इसके बाद DARE को ऐसा काम दिया गया कि वो इस प्रॉब्लम को दूर करें। इसके लिए एक नया पॉड डेवलप किया गया जो कि एरो इंडिया शो में दिखाया गया था। ये DARE द्वारा बनाया गया हाई बैंड जैमर पॉड है और अभी तक जो इसके बारे में न्यूज़ आई है वो ये है कि 2019 में इस पॉड के साथ हमारे सुखोई 30 एम के एयरक्राफ्ट के ऊपर इसके डमी ट्रायल्स किए गए थे और ऐसी खबर थी कि इनको बहुत जल्दी ऑपरेशनल कर दिया जाएगा। ऐसी जानकारी थी कि ये हाई बैंड जैमर पॉड एक पूरी तरह इंडिजिनस पॉड होगा। DARE के एक साइंटिस्ट ने ऐसा एक्सप्लेन किया था कि इसमें तीन मेन सिस्टम्स हैं। इसमें एक इंटीग्रेटेड इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर स्वीट है, इसमें एक active array phased transmit receive unit है और एक कूलिंग सिस्टम है। इस पॉड में जो इंटीग्रेटेड इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर स्वीट है और जो active array phased transmit receive unit है वो दोनों ही हमारे देश ने डेवलप कर लिए हैं। लेकिन जो इसका कूलिंग सिस्टम है वो काफ़ी कॉम्प्लेक्स है, तो इसके लिए एक इजरायली सिस्टम का इस्तेमाल किया जा रहा है। लेकिन जब तक ये पॉड अपने फुल इंटीग्रेशन ट्रायल्स के लिए जाएगा तब तक इसमें एक इंडियन कूलिंग सिस्टम को लगा दिया जाएगा। हमारे सुखोई 30 एम के एयरक्राफ्ट के पायलट्स ने भी ये कंफर्म किया है कि ये पॉड एक बहुत ज़्यादा प्रॉमिसिंग सिस्टम है। दोस्तों, ये जो पॉड है ये Russian S A P five hundred पॉड का एक रिप्लेसमेंट है। ऐसा हो सकता है कि ये पॉड उस पॉड के साथ कंपेरेबल हो और उसके मुकाबले में ज़्यादा एडवांस्ड भी हो। लेकिन हाल ही में सुखोई थर्टी एम के एयरक्राफ्ट की एक वीडियो सामने आई थी, जिसके बारे में ऐसा बताया गया था कि इसमें S A P five hundred eighteen pods का इस्तेमाल किया गया है और इन पॉड्स को इस एयरक्राफ्ट के साथ सक्सेसफुली इंटीग्रेट कर दिया गया है और जो इसके साथ प्रॉब्लम्स आई थी वो दूर कर दी गई हैं। इसीलिए फिलहाल हमारा एयरक्राफ्ट इन रशियन पॉड्स का ही इस्तेमाल कर रहा है। लेकिन अगर हम रशियन जैमिंग पॉड की कैपेबिलिटी को देखें तो हमें ऐसा पता चलेगा कि हमारा ये इंडिजिनस पॉड कैसा होने वाला है और कैसी कैपेबिलिटी वाला होने वाला है। रशियन S A P five hundred eighteen एक एडवांस जैमिंग पॉड है जो कि हैवी स्ट्राइक फाइटर्स के लिए बनाया गया है। ये रशियन सुखोई 30 सीरीज के एयरक्राफ्ट के लिए बनाया गया है और ये हमारे सुखोई 30 एम के एयरक्राफ्ट के साथ भी इंटीग्रेट किया गया है। इस पॉड का प्राइमरी मिशन ये है कि ये दुश्मन के एडवांस्ड एयर डिफेंसेस को जैम कर देगा। जब हमारा एयरक्राफ्ट दुश्मन के अगेंस्ट ग्राउंड अटैक मिशन करेगा तो इसका ये जैमिंग पॉड दुश्मन के एडवांस्ड एयर डिफेंसेस को जैम कर देगा। ये बाकी एयरक्राफ्ट के इलेक्ट्रॉनिक सिग्नेचर्स इमिटेट करेगा, जिससे ये दुश्मन के सेंसर्स को एक गलत टारगेट देगा, यानी कि एक, एक फॉल्स टारगेट जनरेट करेगा, जिससे दुश्मन के एयर डिफेंस सिस्टम्स को चकमा दिया जा सकेगा और उन्हें तबाह किया जा सकेगा। ऐसी जानकारी है कि ये पॉड यूनाइटेड स्टेट्स के A L Q ninety nine jamming pod के साथ कंपेरेबल है। दोस्तों, आप अमेरिका के electronic warfare aircraft E A eighteen G Growler के बारे में तो जानते ही हैं। वो aircraft A L Q ninety nine system का इस्तेमाल करता है और क्योंकि हमारा high band jammer Russian S A P five hundred eighteen jamming pod की तर्ज पर बनाया गया है, उसके साथ कंपेरेबल स्पेसिफिकेशंस के साथ बनाया गया है, तो हमारा jamming pod American A L Q ninety nine jamming pod के साथ कंपेरेबल होगा और उससे ज़्यादा पावरफुल भी हो सकता है। दोस्तों, ये पॉड काफ़ी एडवांस्ड पॉड होने वाला है। दोस्तों, जैसा कि हम जानते हैं कि हमारा सुखोई 30 एम के एयरक्राफ्ट एक हैवी वेट फाइटर एयरक्राफ्ट है और क्योंकि S A P five hundred eighteen jamming pod के साथ हमारे सुखोई 30 एम के एयरक्राफ्ट के फ्लाइट एनवलप में काफ़ी प्रॉब्लम्स आ रही थी, तो ऐसा हो सकता है कि ये DARE का जैमिंग पॉड काफ़ी हल्का बनाया गया हो। लेकिन फिर भी ऐसा हो सकता है कि ये जैमिंग पॉड इतना हल्का ना हो कि हमारी फ्लीट के दूसरे एयरक्राफ्ट के साथ इंटीग्रेट किया जा सके, क्योंकि हमारी फ्लीट के जो बाकी एयरक्राफ्ट हैं जैसे कि एल सी ए तेजस और दूसरे मिराज एयरक्राफ्ट, वो हैवी वेट एयरक्राफ्ट नहीं है। तो ऐसा हो सकता है कि इस जैमिंग पॉड की उनके साथ इंटीग्रेशन में काफ़ी मुश्किलें आएँ, लेकिन क्योंकि हम इस पॉड को खुद डेवलप कर चुके हैं तो इसको छोटा बनाने में हमें ज़्यादा मुश्किल नहीं आएगी। अभी देखना यही होगा कि ये जैमिंग पॉड कैसे ऑपरेट करता है और कैसी परफॉर्मेंस देता है। तो इसके बाद हम हमारे देश में एक डेडिकेटेड इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर एयरक्राफ्ट को भी डेवलप कर पाएंगे।
दोस्तों, ये जैमिंग पॉड बहुत तरह के काम कर सकेगा। ये रेडियो फ्रीक्वेंसी सिग्नल्स को इंटरसेप्ट करने के केबल होगा और उसके साथ ही उनको ऑटोमेटिकली प्रोसेस करने के और जैम करने के केबल भी होगा। और उसके साथ ही ये सिग्नल्स को डिटेक्ट कर सकेगा, आइडेंटिफाई कर सकेगा और वो सिग्नल्स कहाँ से आ रहे हैं उनकी डायरेक्शन को भी फाइंड कर सकेगा। दोस्तों, कई बार ऐसा होता है कि जो ये जैमिंग सिस्टम होते हैं इनको काफ़ी ज़्यादा पावर की ज़रूरत होती है और हमारे su-30 mki एयरक्राफ्ट के साथ ऐसी प्रॉब्लम्स काफ़ी लोगों ने बताई है कि उसके इंजन्स इतनी पावर जनरेट नहीं कर सकते हैं कि वो ज़्यादा कॉम्प्लेक्स और ज़्यादा पावर हंग्री एवियोनिक्स को पावर कर सके। इसके कारण उसके लिए एक नए इंजन की ज़रूरत बताई गई है जो कि ज़्यादा पावर जनरेट करता हो। दोस्तों, जो अमेरिका के ग्राउलर एयरक्राफ्ट में A L Q ninety nine system लगाया गया है उसको 10.8 किलोवाट की मैक्सिमम पावर की ज़रूरत है और जो उसके नए वर्जन हैं उसमें उसको 6.8 किलोवाट की पावर की ज़रूरत है। लेकिन ये इस पावर को जनरेट करने के लिए रैम एयर टरबाइन का इस्तेमाल करता है और जो कि इसके लिए पावर को सप्लाई करने के लिए इस्तेमाल की जाती है। रैम एयर टरबाइन एक छोटी विंड टरबाइन होती है जो कि एक एयरक्राफ्ट की हाइड्रोलिक पंप या इलेक्ट्रिकल जनरेटर के साथ कनेक्टेड होती है और इसे एयरक्राफ्ट एक पावर सोर्स की तरह इस्तेमाल कर सकता है। ये रैम एयर टरबाइन एयरक्राफ्ट की स्पीड के साथ जनरेट हुई एयर स्ट्रीम की मदद से अपनी पावर को जनरेट करता है। ज़्यादातर जो मॉडर्न एयरक्राफ्ट हैं वो रैम एयर टरबाइन को इमरजेंसी में ही इस्तेमाल करते हैं और जब किसी एयरक्राफ्ट के प्राइमरी और ऑक्सिलरी पावर सोर्स खत्म हो जाते हैं तो ये एयरक्राफ्ट अपने रैम एयर टरबाइन सिस्टम का इस्तेमाल अपने आप को पावर करने के लिए इस्तेमाल करते हैं, जिसकी मदद से एयरक्राफ्ट के वाइटल सिस्टम्स जैसे कि फ्लाइट कंट्रोल्स, लिंक्ड हाइड्रोलिक्स और फ्लाइट क्रिटिकल इंस्ट्रूमेंटेशन को पावर किया जा सकता है। और ऐसे ही सिस्टम्स को हमारे कुछ एयरक्राफ्ट में इस्तेमाल कर कर ज़्यादा पावर जनरेट करने के लिए इस्तेमाल कर सकता है। ऐसी काफ़ी बातें हुई थी कि हमारे एल सी तेजस एयरक्राफ्ट के साथ भी इन रैम एयर टरबाइंस को यूज़ किया जाना चाहिए, जिससे हमारा एयरक्राफ्ट ज़्यादा पावर जनरेट कर सके। लेकिन अगर ऐसे सिस्टम्स डेवलप किए जाते हैं और हमारे दूसरे एयरक्राफ्ट के साथ इनका इस्तेमाल किया जाता है तो ऐसी रैम एयर टरबाइंस एक अच्छी ऑप्शन हो सकती हैं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो आप इसको जरूर लाइक और शेयर करें। Thanks for watching this video. जय हिंद, जय भारत।